Hello dosto, मैं किशन शर्मा स्वागत करता हूं आपका अपने youtube channel notebook में। तो दोस्तों आज की क्लास में हम एग्जाम के कोई क्वेश्चन को डिस्कस नहीं करेंगे। आज की क्लास में हम लोग मैथ के एक इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में जानेंगे जो कि आप लोग को एग्जाम में ज़रूर हेल्प करेगी कि क्या हम लोग 1 = 2 prove कर सकते हैं, अगर कर सकते हैं तो कैसे और उसकी लिमिटेशन क्या क्या होंगी, क्योंकि दोस्तों इससे related कुछ students को डाउट्स हो रही थी। तो आज की क्लास में आप लोगों की ये कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी सभी क्लासेस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं क्लास में। तो आइए फ्रेंड्स, पहले हम लोग 1 = 2 prove करके देखते हैं और फिर इसकी लिमिटेशन को देखेंगे कि क्या ये 100% करेक्ट है या नहीं, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले let x equal to y, ठीक है, हम लोग इक्वेशन के हेल्प से इसको सॉल्व करेंगे। Let x equal to y, ठीक है। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसमें हम लोग बोथ साइड x से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, ये एक्स स्क्वायर और वाई एक्स हो जाएगा, ठीक है। हम लोग दोनों साइड को x से मल्टीप्लाई कर दिए। तो दोस्तों अब क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे दोनों साइड हम लोग वाई स्क्वायर से माइनस करेंगे, ठीक है, वाई स्क्वायर से माइनस करेंगे तो ये हो गया आप लोग का, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ क्या आ गया आप लोग का x square minus y square, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई लिख सकते हैं, ठीक है। इक्वल टू में हम लोग वाई को कॉमन ले सकते हैं, देखिए यहाँ पे वाई को कॉमन ले सकते हैं, तो ये क्या हो गया आप लोग का एक्स माइनस वाई, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। ये आप लोग का स्टेप वाइज है, ये आप लोग का पहला है, ये दूसरा है, तीसरा और ये आप लोग का फोर्थ स्टेप है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आप लोग का एक्स माइनस वाई दोनों तरफ कॉमन आ रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, एलिमिनेट कर देते हैं। तो दोस्तों अब आप लोग का क्या बच गया, एक्स प्लस वाई बराबर वाई, ठीक है, x plus y equal to y, ठीक है। और हम लोगों ने यहाँ पे देखिए, हम लोगों ने यहाँ पे x बराबर y माना हुआ है, ठीक है, x इक्वल टू वाई माना हुआ है। तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे x के जगह पे y भी बैठा सकते हैं, पुट कर सकते हैं। तो यहाँ लिख देंगे y plus y equal to y, और ये हो गया आप लोग का टू वाई बराबर y। और यहाँ से क्या हो गया आप लोग का, ये y y cut गया तो टू इक्वल टू वन, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि वन इक्वल टू टू। तो ये हम लोग का प्रूफ हो गया, ठीक है। तो दोस्तों हम लोगों ने प्रूफ तो कर दिया वन इक्वल टू टू। तो अब चलिए हम लोग देखते हैं कि इसमें अब कुछ गलती है कि नहीं, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग स्टेप वन में ही देख सकते हैं कि x इक्वल टू वाई है, ठीक है। x इक्वल टू वाई, इसका मतलब क्या होता है, x minus y equal to zero हो जाएगा, ठीक है। x इक्वल टू वाई है तो x minus y equal to zero हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ स्टेप फोर में देखिए हम लोगों ने x माइनस वाई को दोनों तरफ से हटा दिया, ठीक है, एलिमिनेट कर दिया है। तो फ्रेंड्स मिस्टेक यहीं पे है, ठीक है, जो गलती है वो यहीं पे है। हम लोग कभी भी इस तरह से इसको हटा नहीं सकते, क्योंकि दोस्तों x माइनस वाई यहाँ पे क्या है, ज़ीरो है।
दोनों तरफ जीरो है, ठीक है। तो हम लोग जो इक्वल के कभी भी दोनों साइड जीरो को एलिमिनेट नहीं कर सकते, ठीक है, काट नहीं सकते हैं। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान दीजिएगा। जैसे कि दोस्तों मान लीजिए कि यहाँ पे क्या है आप लोग का सिक्स मल्टीप्लाई जीरो है और मान लीजिए कि थ्री मल्टीप्लाई जीरो है, ठीक है। तो इसमें हम लोग अगर चाहेंगे कि यहाँ से जीरो को, यहाँ भी जीरो को हटा के सिक्स इक्वल टू थ्री कर दे तो ये आप लोग का नहीं होगा, ये आप लोग का रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कभी भी हम लोग का यहाँ पे क्या इक्वल है, इक्वल के दोनों साइड हम लोग जीरो को हटा नहीं सकते, काट नहीं सकते। तो दोस्तों यहाँ भी देखिए आप लोग का स्टेप वन में क्या था, x minus y equal to zero है और हम लोग यहाँ पे क्या किए एक्स माइनस वाई को दोनों तरफ से काट दिए, ठीक है। तो ये आप लोग का एलिमिनेट नहीं होगा, वरना इस तरह दोस्तों कोई भी नंबर फिर किसी भी नंबर के इक्वल हो जाएगी, ठीक है। अगर हम लोग चाहेंगे तो यहाँ पे अगर हम लोग हंड्रेड रख देंगे, यहाँ पे ट्वेंटी रख देंगे थ्री के जगह, तो ये तो आप लोग का हंड्रेड इक्वल ट्वेंटी भी प्रूव हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये नहीं होगा। तो फ्रेंड्स कंक्लूजन यही निकलता है कि हम लोग theoretically one equal to two prove कर सकते हैं, बट लॉजिकली ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो I think दोस्तों आप लोग का जो डाउट है वो क्लियर हो गया होगा कि हम लोग one equal to two theoretically prove कर सकते हैं, ठीक है, इक्वेशन के थ्रू हम लोग सॉल्व करके प्रूव कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों ये लॉजिकली गलत है, ठीक है, इम्पॉसिबल है, क्योंकि हम लोग कभी भी इक्वल के जो बोथ साइड है जीरो को हम लोग कभी भी काट नहीं सकते, एलिमिनेट नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसका आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों I hope आप लोगों को आज की क्लास काफ़ी इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल लगी होगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी सभी क्लासेस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और दोस्तों आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है, ताकि जिन लोगों को भी डाउट है इस टॉपिक से रिलेटेड, इस चीज़ से रिलेटेड कि 1=2 proof किया जा सकता है कि नहीं, तो उनका डाउट क्लियर हो जाए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम लोग मंडे से हमारी रिवीजन क्लास में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.